गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो से हम लोग अपने CSEET स्टूडेंट्स की क्लास को स्टार्ट करने जा रहे हैं। CSEET की आज की पहली क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ अबाउट दिस पर्टिकुलर कोर्स। उसके बाद हम बात करेंगे कि आज की क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ना है। अगर हम C S E T, C S executive entrance test की बात करें तो ये M C Q based paper है आपका, जो दो घंटे का होगा। इस पर्टिकुलर पेपर में चार सब्जेक्ट्स हैं टोटल। पहले मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ इन चारों सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग, उसके बाद हम आज की इस पर्टिकुलर क्लास को स्टार्ट करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि मैं आपको कौन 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 से टॉपिक्स यहाँ पे कवर कराऊंगा। सर जो ये C S executive entrance test है, CSEET, सर यहाँ पे टोटल चार सब्जेक्ट्स हैं। कौन कौन से चार सब्जेक्ट्स हैं सर? एक है बिजनेस कम्युनिकेशन, एक है इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस एनवायरनमेंट, एक है subject sir legal and logical reasoning, और लास्ट में एक सब्जेक्ट है सर करंट अफेयर्स। यहाँ पे साथ में प्रेजेंटेशन स्किल्स भी आती हैं, प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल्स, तो दो पार्ट में डिवाइडेड है। ठीक सर। सर जब ये सारे चारों सब्जेक्ट्स अपने आप में 50-50 मार्क्स की वेटेज रखते हैं, सब 50-50 मार्क्स की वेटेज रखते हैं। ठीक सर। कह रहे हैं सर इन सारे इन सारे सब्जेक्ट्स का पेपर एक साथ हो जाता है या अलग-अलग होता है? सर एक साथ पेपर होगा, दो घंटे का आपका एग्जाम होगा, टू आवर्स का, और उस दो घंटे के अंदर आपको ये चारों सब्जेक्ट्स के एमसीक्यू सॉल्व करने होंगे। सर टोटल कितने एमसीक्यू होंगे? सर 140 एमसीक्यूज होंगे। अभी तक, अभी तक CSEET examination test centre पर कंडक्ट नहीं हुआ, क्योंकि जब से CSEET examinations हो रहे हैं, स्टार्ट हुए हैं, तब से पेंडेमिक की सिचुएशन चल रही है और इस वजह से अभी तक ये होम बेस्ड एग्जाम्स हो रहे हैं। घर पे बैठ के आपको ये एग्जाम देने होते हैं ऑनलाइन। ठीक सर। इन सारे सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो सर बिजनेस कम्युनिकेशन अपने आप में 55, 50 मार्क्स का है, जिसमें टोटल 35 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस एनवायरनमेंट भी 50 मार्क्स का है, यहाँ पे भी 35 क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं। लीगल एंड लॉजिकल रीजनिंग भी 50 मार्क्स का है, यहाँ पे भी 35 क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं। ऑल्दो ये जो लीगल एंड लॉजिकल रीजनिंग है इसको हम दो पार्ट में पढ़ेंगे। लीगल रीजनिंग मतलब लॉ को अलग पढ़ेंगे, लॉ का पोर्शन अलग पढ़ेंगे, और लॉजिकल रीजनिंग इसका पोर्शन अलग पढ़ेंगे। सबसे बड़ा सब्जेक्ट, सबसे लेंथी सब्जेक्ट आपको यही होने वाला है। इसके अलावा लास्ट में आता है current affairs, presentation and communication skill. जो ये प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल है, वैसे इसको हम वाइवा भी इस पर्टिकुलर CSEET examination पे पूरे शेड्यूल में इसको वाइवा भी बोला गया है, बट अभी तक क्योंकि ये टेस्ट सेंटर्स पे कंडक्ट नहीं हुआ, ये कंप्यूटराइज्ड होना था बट अभी तक हुआ नहीं, तो अभी इनको हम ऐसे बोलते हैं कि अभी जो आपके होम बेस्ड एग्जाम्स चल रहे हैं उनमें इनके रिगार्डिंग भी एमसीक्यूज पुटअप किए जाते हैं। ऑल्दो जो प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल में क्वेश्चंस पुटअप होते हैं वो इंग्लिश के होते हैं, और इंग्लिश का पोर्शन आपको कवर करने को मिलेगा बिजनेस कम्युनिकेशन में। ठीक सर। कह रहे हैं इसके अलावा जो करंट अफेयर्स हैं सर, करंट अफेयर्स टोटल 15 क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं करंट अफेयर्स के, जो 20 मार्क्स के होंगे। कितने मार्क्स के होंगे? 20 मार्क्स की वेटेज रखेंगे।
मैं अगर अपने सब्जेक्ट्स की बात करूं तो मैं आपको यहाँ पे दो सब्जेक्ट्स कराने वाला हूं, एक लीगल रीजनिंग, एक लॉजिकल रीजनिंग और एक करंट अफेयर्स। इन तीन चीज़ों को मैं कवर अप कराऊंगा। आज से जो हम सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे that will be legal reasoning. इस लीगल रीजनिंग की अगर मैं बात करूं तो इस लीगल रीजनिंग में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जैसे, जैसे सर एक बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। और अगर लॉज की बात करूं कि इनमें और कौन-कौन से लॉज हैं तो Indian contract act, law of tort, इसके अलावा company law. Company law sir पूरा है, बिल्कुल पूरा नहीं है, कुछ एलिमेंट्स हैं, कुछ बेसिक फीचर्स हैं, कुछ बेसिक प्रोविजंस हैं जो कंपनी लॉ के बारे में हमको यहाँ पढ़ाए जाएंगे। इसके अलावा कंपनी सेक्रेटरी के रिगार्डिंग कुछ रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी कि जो कोर्स, जो प्रोफेशन आप परस्यू करने जा रहे हो, इस पर्टिकुलर प्रोफेशन में क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, इनको हम डील करेंगे। तो these are some important chapters जो हम इस पर्टिकुलर लीगल रीजनिंग वाले पोर्शन में कवर करेंगे। और आज उसी पर्टिकुलर चैप्टर्स में से एक चैप्टर है लॉ ऑफ टॉट, जिसको हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। ठीक सर, इसके अलावा, इसके अलावा बाकी सारे सब्जेक्ट की डिटेल्स आपको रिस्पेक्टिव टीचर आपको प्रोवाइड करेंगे आपकी रिस्पेक्टिव क्लास में, उन पर्टिकुलर सब्जेक्ट की डिटेल्स आप उनसे कंफर्म करेंगे। बिल्कुल ठीक बात है सर। जब हम लॉ की बात करते हैं, जब हम लॉ की बात करते हैं और आपने जो चैप्टर हमने स्टार्ट करवाना है वो है लॉ ऑफ टॉट, तो ये क्या है सर, ये चैप्टर क्या है, हमको तो यही नहीं पता कि ये टॉट होता क्या है। टॉट क्या होता है? लॉ तो थोड़ा चलो थोड़ा फिर भी पता है, हिंदी में कम से कम इतना तो पता है कि लॉ का मतलब कानून है। ठीक है सर, हमको लॉ फुलफिल भी करना होता है, फॉलो करना होता है, लॉ में दी हुई फॉर्मेलिटीज को फुलफिल करना होता है। बट सर जो ये टॉट वर्ड है ना, ये नहीं क्लियर है हमको सर। आपको क्या नहीं क्लियर है, मैं ऐसे बोलूंगा जो बच्चे लॉ कर रहे होंगे ना उनको भी शायद नहीं क्लियर होगा। ये टॉट एक ऐसा वर्ड है जो मेजॉरिटी ऑफ the persons को क्लियर नहीं है। कुछ ऐसे भी पर्सन आपको देखने को मिल जाएंगे जो शायद एलएलबी कर चुके हैं बट उनको टॉट का मीनिंग नहीं क्लियर। आइए सर हम क्लियर करते हैं सबसे पहले टॉट का मीनिंग क्या होता है। सर टॉट का जो ये मीनिंग है, इस पर्टिकुलर मीनिंग में हम ऐसे बोलते हैं कि एक पर्टिकुलर पर्सन जब कोई गलती करता है, एक पर्टिकुलर पर्सन जब कोई क्या करता है, कोई गलती करता है, तो हम बोलते हैं जनरली कि उसने एक टॉट कमिट कर दिया। क्या कमिट कर दिया? टॉट। तो सर हम ऐसे कह सकते हैं टॉट मीन्स रॉन्ग, कि किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने कुछ गलत काम कर दिया तो हम बोल दें कि उस पर्टिकुलर पर्सन ने टॉट कमिट कर दिया। क्या आप ऐसा कहना चाहते हो? सर लगभग लगभग कुछ ऐसा ही कहना चाहते हैं, लेकिन अभी हम इसको स्पेसिफिकली लीगल टर्म्स में ऐसा नहीं कह सकते। अभी हमको इस पर पूरी इंटरप्रिटेशन करनी होगी, पूरा देखना होगा कि ये रॉन्ग वर्ड एक्चुअल में है क्या। कहते हैं सर जब हम लॉ पढ़ते हैं ना तो रॉन्ग दो तरीके के होते हैं। रॉन्ग जो काम गलत होते हैं, जो गलत काम होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं? दो। एक होता है सर प्राइवेट रॉन्ग और एक होता है पब्लिक रॉन्ग। हम ऐसे बोलते हैं अगर आप किसी एक इंडिविजुअल पर्सन के साथ कुछ गलत कर रहे हैं तो वो एक प्राइवेट रॉन्ग है, लेकिन अगर आपने कोई ऐसी गलती कर दी जिससे सोसाइटी एट लार्ज इफेक्ट हो रही है, क्या बोल रहे हो सर आप? अगर आपने कोई ऐसी गलती कर दी जिससे सोसाइटी एट लार्ज अफेक्ट हो रही है, तो इन that situation उस गलती को हम बोलते हैं it is a public wrong. जैसे सर मर्डर कर दिया, रॉबरी कर दी, ये सब कैसे रॉन्ग है? ये पब्लिक रॉन्ग। यहाँ पे पब्लिक एट लार्ज अफेक्ट होती है। कोई भी क्राइम होता है तो हम ऐसे बोलते हैं हुआ तो भले ही शायद एक पर्टिकुलर पर्सन के साथ कुछ गलत हुआ, लेकिन उससे अफेक्ट जो पड़ता है वो इफेक्ट सोसाइटी एट लार्ज को पड़ता है। लेकिन सर कुछ रॉन्ग ऐसे होते हैं जो प्राइवेट रॉन्ग होते हैं जहां पर पब्लिक को इंपैक्ट नहीं पड़ता। लेट से किसी ने किसी को थप्पड़ मार दिया, किसी ने किसी के मुंह पे दरवाजा बंद कर दिया, तो ये सारे जितने भी रॉन्ग है ना वो एक पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट कमिट हो रहे हैं। मैं आपकी लैंड पे विदाउट योर परमिशन एंटर कर गया, ठीक सर। हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एक ऐसी गलती जो एक पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट कमिट की गई है तो वो प्राइवेट पर्सन, लेकिन एक ऐसी गलती जिसका इंपैक्ट पूरी सोसाइटी पे पड़ सकता है, that particular गलती is termed as public wrong. ठीक सर। कहते हैं अगर हम और इसको स्पेसिफाई करें तो हम ऐसे बोलते हैं कि जो रॉन्ग्स होते हैं ना वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है सिविल रॉन्ग और एक होता है क्रिमिनल रॉन्ग। एक ऐसा होता है सिविल रॉन्ग और एक ऐसा होता है क्रिमिनल रॉन्ग। ठीक सर। इसका मतलब हम ऐसे कह रहे हैं कि एक गलती को हम क्राइम बोलते हैं और एक गलती को हम सिविल मिस्टेक मानते हैं। ठीक सर। अब अगर हम मोटा मोटा इन दोनों को कंपेयर करें तो सर आपने तो ऐसे बोल दिया कि रॉन्ग दो तरीके के होते हैं, एक सिविल रॉन्ग एक क्रिमिनल रॉन्ग, और फिर आपने ये भी बोल दिया कि रॉन्ग दो तरीके के होते हैं, एक प्राइवेट और एक पब्लिक। तो सर हम क्या माने? तो हम ऐसे बोलेंगे सर जो रॉन्ग होते हैं ना वो होते दो ही तरीके के हैं सर। एक होते हैं सिविल रॉन्ग जिनको हम एक और नाम देते हैं that is private wrong. Civil wrong and private wrong they both are same. और सर दूसरी कैटेगरी में आते हैं क्रिमिनल रॉन्ग, और इन क्रिमिनल रॉन्ग को हम एक और नाम देते हैं सर कौन सा? पब्लिक रॉन्ग। ठीक सर, क्या नाम देते हैं? पब्लिक रॉन्ग। चलो ठीक सर, समझ में आ गई बात। अब हमको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कुछ क्लियर हो रहा है कि गलतियां दो तरीके की हैं, एक सिविल रॉन्ग एक क्रिमिनल रॉन्ग। बिल्कुल ठीक बात सर। अगर हम बात करें कि कोई एक पर्टिकुलर पर्सन कोई गलती करता है तो वो दो तरीके की हो सकती है, या तो सिविल या फिर क्रिमिनल। पता कैसे लगेगा कि एक पर्टिकुलर गलती सिविल है या क्रिमिनल है? तो कहते हैं सर जितने भी क्रिमिनल रॉन्ग्स हैं ना, जितने भी क्राइम हैं, अब हम क्रिमिनल रॉन्ग ना बोल करके क्या बोले कि जितने भी क्राइम हैं सर, जितने भी क्राइम्स हैं ना वो कहीं ना कहीं लॉ में लिखे हुए हैं, कानून में कहीं ना कहीं वो गलती लिखी हुई है। सर कहाँ लिखी होगी? सर एक एक कोड पढ़ते हैं हम, इंडियन पीनल कोड, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं आईपीसी। अभी आपने पढ़ा नहीं बट कोई बात नहीं, एग्जीक्यूटिव में आप पढ़ेंगे, लेकिन आपने सुना जरूर होगा जब आपने क्राइम पेट्रोल देखा होगा या डिफरेंट न्यूज़ चैनल पे ऐसा बोला जाता है आईपीसी की ये धारा लग गई। आईपीसी की धारा, धारा का मतलब होता है सेक्शन।
अभी धीरे धीरे करके आप समझेंगे कि सेक्शन होते क्या हैं, बिल्कुल समझाएंगे हम आपको ध्यान से। अभी ऐसे बोला जा रहा है कि आईपीसी, आईपीसी में सारे क्राइम लिखे गए हैं। सर मर्डर के बारे में आईपीसी में लिखा है, रेप के बारे में आईपीसी में लिखा है, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने किसी दूसरे पर्टिकुलर पर्सन की रेपुटेशन को हार्म पहुंचाया, that is defamation, ये भी आईपीसी में लिखा है। इसका मतलब रॉबरी आईपीसी में लिखी है, चोरी करना आईपीसी में लिखा है। सर ये जितने भी तरीके के क्रिमिनल एक्टिविटीज है ना, वो सब आईपीसी में लिखी। ठीक सर। फिर इसके अलावा सर और कोई लॉ है जहां पे क्राइम लिखा है? हाँ सर, हम ऐसे बोलते हैं, एक आप और पढ़ेंगे एग्जीक्यूटिव में ही, criminal procedure code. Although criminal procedure code crimes के बारे में इतना कुछ नहीं बताता, बट कुछ तरीके की एक्टिविटीज को वो भी क्राइम डिक्लेयर करता है। सर इसी तरीके से हम एक एक्ट पढ़ेंगे, इंडियन एविडेंस एक्ट, वहां पे भी कुछ गलतियों को क्या बोला गया है, एक क्रिमिनल रॉन्ग बोला गया है, इंडियन एविडेंस एक्ट। ठीक सर। अभी हम आपको फिर कभी ये भी बताऊंगा कि सर ये जो एक्ट और कोड होता है ना, इसमें भी डिफरेंस होता है। एक लिखा इंडियन एविडेंस एक्ट, एक लिखा CrPC criminal procedure code. Sir इसको हम शॉर्ट में बोल क्या बोलते हैं, सीआरपीसी। तो सर हम ऐसे कह रहे हैं कि क्राइम इसका मतलब कहीं ना कहीं लिखे हैं। सर कहाँ कहाँ लिखे हैं, या तो आईपीसी में लिखे हैं, या सीआरपीसी में लिखे हैं, या इंडियन एविडेंस एक्ट में लिखे हैं, या फिर एक और पॉइंट बोल दिया जाता है एट the last कि किसी और स्पेसिफिक लॉ में अगर किसी पर्टिकुलर एक्टिविटी को क्राइम बोल दिया जाए, किसी स्पेसिफिक लॉ में किसी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को अगर क्राइम बोल दिया जाए तो वो भी क्रिमिनल एक्टिविटी बन जाता है। ठीक सर। कुल मिला के अगर हम एक क्रक्स निकालें तो क्रक्स ये बनकर आया कि सर अगर कोई पर्टिकुलर एक्टिविटी क्रिमिनल एक्टिविटी है तो सर कहीं ना कहीं वो स्पेसिफिकली किसी लॉ में मेंशन जरूर की गई होगी कि वो एक पर्टिकुलर एक्टिविटी क्रिमिनल एक्टिविटी है। इसका मतलब अगर कोई एक्टिविटी क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं है तो वो बाय डिफॉल्ट क्या है, एक सिविल एक्टिविटी है, वो एक सिविल रॉन्ग है। इसका मतलब हम ऐसे भी कह सकते हैं अगर आपकी की हुई गलती क्राइम नहीं है तो आपकी की हुई गलती सिविल रॉन्ग हो सकती है, हो सकती है या होगी ही होगी। हम ऐसे बोले अगर गलती है तो क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है तो सिविल रॉन्ग है। इसका मतलब हमको पहले चेक करना होगा कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने जो गलती की है वो सिविल रॉन्ग है या क्रिमिनल रॉन्ग। सर सिविल तो चेक करिए ही ना, ये देख लीजिए कि कहीं वो क्रिमिनल रॉन्ग तो नहीं है। अगर किसी पर्टिकुलर लॉ में उसको क्राइम बोल दिया गया है तो फिर वो क्रिमिनल एक्टिविटी, अगर उसको क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं बोला गया तो वो बाय डिफॉल्ट सिविल रॉन्ग है। ठीक सर। लेकिन सर सिविल रॉन्ग को भी ना हम फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, ऐसे नहीं जाने देंगे। सर सिविल रॉन्ग को हम कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। बच्चे बहुत अच्छे से समझिएगा, आपको यहीं पर क्लियर हो जाएगा कि ये टॉट क्या है। कहते हैं सर जो सिविल रॉन्ग होते हैं ना तीन तरीके के होते हैं। एक होता है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, सर ब्रीच, ब्रीच का मतलब, ब्रीच का मतलब एक तरीके से इट्स जस्ट लाइक कि टर्म्स एंड कंडीशंस का वायलेशन, टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो नहीं किया मतलब आपने ब्रीच कर दिया, किसी का राइट आपने वायलेट कर दिया, आपने किसी के साथ कुछ गलत किया, this means breach हो गया। ठीक sir, breach of contract. Second होता है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। ट्रस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे सर कभी एग्जीक्यूटिव लेवल पे, बट हम ऐसे बोलते थे ट्रस्ट, आपने सुना होगा कि एक ट्रस्ट क्रिएटेड है। जनरली आपने ऐसा देखा होगा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन पर्पस के लिए ट्रस्ट बना दी जाती है, जहां पे तीन लोग होते हैं, एक होता है ट्रस्टी, एक होता है ट्रस्टर जो ट्रस्ट बनाता है, ट्रस्टी वो होता है जिस पे भरोसा किया जा रहा है, और एक होता है बेनिफिशियल ओनर जिसके बेनिफिट के लिए, बेनिफिशियल ओनर जिसके बेनिफिट के लिए ये ट्रस्ट बनाई जाती है। अगर इन तीन पार्टीज में किसी भी तरीके का कोई डिस्प्यूट होता है ट्रस्ट के रिगार्डिंग, तो हम उसको नाम देते हैं ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। अब हम ऐसे बोलते हैं कि सिविल रॉन्ग तीन तरीके के होते हैं, एक होता है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, एक होता है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। इसके अलावा रिमेनिंग, रिमेनिंग जितने भी सिविल रॉन्ग्स हैं, रिमेनिंग जितने भी सिविल रॉन्ग्स हैं, रिमेनिंग ऑल सिविल रॉन्ग्स जो ना ही ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है ना ही ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, वो सारे के सारे सिविल रॉन्ग क्या होंगे? टॉर्ट होंगे सर। वो सारे के सारे सिविल रॉन्ग क्या होंगे सर? टॉर्ट होंगे। ठीक सर, मतलब कुल मिला के हमको ऐसे समझ में आया। अब अगर हम पूरी पिक्चर को एक साथ प्रेजेंट करें तो हम ऐसे बोलेंगे सर, एक पर्टिकुलर पर्सन अगर कोई एक्टिविटी करता है और वो एक्टिविटी अगर गलत एक्टिविटी है तो वो दो तरीके से गलत हो सकती है, या तो क्राइम हो सकती है या सिविल हो सकती है, या तो पब्लिक हो सकती है या प्राइवेट हो सकती है। सर पब्लिक और क्राइम एक ही चीज है, क्रिमिनल एक्टिविटी और पब्लिक रॉन्ग एक ही बात है, सिविल रॉन्ग प्राइवेट रॉन्ग एक ही बात है सर। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर कोई पर्टिकुलर एक्टिविटी क्राइम है तो वो कहीं ना कहीं स्पेसिफिकली बताई गई होगी कि ये एक्टिविटी क्राइम है। अगर किसी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को क्राइम नहीं बताया गया तो इसका मतलब उस पर्टिकुलर एक्टिविटी को हम सिविल रॉन्ग मानेंगे। अगर सिविल रॉन्ग है तो फिर तीन कैटेगरी अलग बन जाएंगी, एक आएगा ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, एक आएगा ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। अगर वो particular civil wrong breach of contract में फॉल नहीं कर रहा, वो particular civil wrong breach of trust में फॉल नहीं कर रहा, तो बाय डिफॉल्ट वो जो सिविल रॉन्ग बच गया वो क्या बन जाएगा? टॉर्ट बन जाएगा। ठीक सर, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के रिगार्डिंग सर लॉ है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, हम पढ़ेंगे सर हमारे इसी सिलेबस में। चलो सर शुक्र है आपने कम से कम कुछ ऐसा तो बोला जो हम इसी CSEET में पढ़ेंगे। हाँ बिल्कुल पढ़ेंगे, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 पढ़ेंगे। सर ट्रस्ट के रिगार्डिंग भी कोई लॉ है क्या? हाँ सर बिल्कुल, इंडियन ट्रस्ट एक्ट भी है, इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 भी है। चलो उसको भी पढ़ेंगे सर, नहीं उसको नहीं पढ़ेंगे, उसको नहीं, वो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं। सर टॉर्ट इसके लिए भी क्या कोई लॉ बना हुआ है? सर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिए। सर आपने ऐसे बोला क्राइम के लिए इंडियन पीनल कोड है, कानून बना हुआ है। सर क्राइम के लिए क्रिमिनल प्रोसीजर कोड भी है, कानून बना हुआ है। सर क्राइम के लिए इंडियन एविडेंस एक्ट है, कानून है। या किसी और स्पेसिफिक लॉ में किसी एक्टिविटी को क्राइम बोल दिया जाए तो वो भी क्राइम है, ठीक सर, कानून है। ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के लिए इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट के लिए इंडियन ट्रस्ट एक्ट है। इसका मतलब सर अभी तक हमने जितनी भी गलतियां पढ़ी उस पर्टिकुलर गलतियों के लिए कहीं ना कहीं कोई लॉ बना हुआ है। लेकिन सर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, सर टॉट के लिए there is no specific law. Tort के लिए there is no specific law है सर। टॉट के लिए कोई कानून ही नहीं है? बिल्कुल नहीं सर। ध्यान से, हम ऐसे बोलते हैं आज तक पार्लियामेंट ने टॉट के लिए कोई भी कानून पास नहीं किया। आज तक हमारे इंडिया की पार्लियामेंट में कानून बनाया ही नहीं गया। किसके लिए? टॉट के लिए। क्यों सर ऐसा क्यों? सब चीज के लिए लॉ बना दिया गया, टॉट के लिए लॉ क्यों नहीं बनाया गया? कहते हैं सर टॉट एक ऐसा सिविल रॉन्ग है जिसमें इतनी छोटी छोटी एक्टिविटीज कवर हो जाती हैं कि उसको अगर हम लिखने बैठेंगे कानून के पन्नों में तो सर हम लिखते ही रह जाएंगे, बट सारे टॉट कवर नहीं कर पाएंगे। सर फिर पता कैसे लगेगा कि कौन सी एक्टिविटी टॉट है और कौन सी एक्टिविटी टॉट नहीं है? मैंने क्या बोला? मैंने बोला अगर कोई एक्टिविटी क्राइम नहीं है तो वो सिविल रॉन्ग है। सिविल रॉन्ग में भी अगर वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है, तो वो बाय डिफॉल्ट टॉट है। इसका मतलब बचा कुचा जो कहीं और नहीं आ रहा होगा वो बचा कुचा सब कुछ टॉट में आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा कुछ गलत होना चाहिए, कोई सही एक्टिविटी को आप टॉट नहीं बोलोगे। ध्यान रखिएगा, मैंने स्टार्ट ही ये आज की क्लास, इस लेक्चर को स्टार्ट ही किससे किया था? एक वर्ड रॉन्ग से। ओहो सर ऐसी बात है? हाँ बिल्कुल ऐसी बात है सर। क्या हमको कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है टॉट थोड़ा बहुत क्या है? एक नॉर्मल सा ओवरव्यू मिल गया कि टॉट क्या है। हाँ सर थोड़ा बहुत तो पता लग गया, इतना तो पता लग गया कि हम थोड़ा बहुत ये तो डिस्कस कर सकते हैं कि टॉट एक ऐसा सिविल रॉन्ग है जिसके लिए कोई कानून ही नहीं बना। क्या सर एग्जाम्पल दीजिए टॉट क्या हो सकता है सर? सर मैंने एक स्टूडेंट को थप्पड़ मार दिया। ओहो सर ये मारना पीटना तो गलत बात है, कोई बात नहीं। मैंने एक पर्टिकुलर पर्सन को थप्पड़ मार दिया, क्या ये टॉट है? सर ये टॉट है। मैंने एक पर्टिकुलर पर्सन के मुक्का मार दिया, क्या ये थॉट है? ये टॉट है? हाँ सर ये टॉट है। सर मैंने एकदम से दरवाजा बंद किया, डोर बंद किया और सामने से एक पर्टिकुलर पर्सन आ रहा था, वो बंद करता हुआ डोर उसके मुंह पे हिट कर गया, क्या ये टॉट है? हाँ सर ये भी टॉट है। मैंने किसी को भला भरा, हम ऐसे बोलते हैं भला बुरा कह दिया, क्या कह दिया? भला बुरा। किसी को कोस दिया, सुना है वर्ड? किसी को कोसा, क्या ये भी एक टॉट है? हाँ सर ये भी एक टॉट है। तो सर फिर इस तरीके से देखा जाए तो ये इतनी छोटी छोटी चीजें टॉट है। हाँ सर है। मैंने किसी के ऊपर एक डंडा उठाया, ये टॉट है? हाँ सर ये भी टॉट है। सर डंडे से मारा भी, क्या ये भी टॉट है? हाँ सर ये भी टॉट है। इसका मतलब हम ऐसे कह रहे हैं जो कोई एक्टिविटी क्राइम नहीं है वो सिविल रॉन्ग है, और सिविल रॉन्ग में भी अगर वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है, तो वो भैया ब्रीच ऑफ कोई भी राइट जो इन सब में नहीं आ रहा, that is tort. सिर्फ और सिर्फ ऐसे बोला गया कोई भी गलती जो कहीं और कुछ डिक्लेयर नहीं की गई वो गलती टॉट ही है, बस गलती होनी चाहिए।
ठीक सर, क्लियर हो गई हमको बात। हमको ये भी पता लग गया टॉर्ट के रिगार्डिंग कोई स्पेसिफिक लॉ नहीं है। तो सर पता कैसे लगता है कि ये गलती है भी या नहीं? कहते हैं सर ये तो जब डिस्प्यूट होगा, जब क्या होगा, डिस्प्यूट होगा, तब देखा जाएगा कि क्या सच में एक पर्टिकुलर पर्सन ने कोई ऐसी एक्टिविटी की है जिससे एक पर्टिकुलर पर्सन का लीगल राइट वायलेट हो गया। क्या हो गया सर? क्या किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने कोई ऐसी गलती की है जिसकी वजह से एक पर्टिकुलर पर्सन का क्या वायलेट हो गया, लीगल राइट वायलेट हो गया। सर अभी हम देखेंगे क्या होता है लीगल राइट, बिल्कुल पढ़ेंगे, अभी पढ़ेंगे। ठीक सर। अच्छा मैं अभी आपको एक स्टेटमेंट देता हूं और आप उस स्टेटमेंट का जवाब दीजिएगा मेरे को। आपको ये तो पता लग गया टॉर्ट होता है। सर एक स्टेटमेंट बोला जाता है, ध्यान से देखिए क्या सर, ध्यान से सुनिएगा, ये स्टेटमेंट ठीक है या नहीं। All torts are civil wrongs. कहते हैं सर जितने भी टॉर्ट होंगे ना वो सब सिविल रॉन्ग्स होंगे। क्या ये बात सच है? यस और नो। क्वेश्चन आपसे पूछा गया, is it true और फॉल्स? ठीक सर। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, all civil wrongs are tort. क्या सर ये स्टेटमेंट सही है या फॉल्स है? क्वेश्चन पूछा गया सर आपसे, जरा ध्यान से। अभी अभी जो मैंने आपको पढ़ाया, अगर आपने कॉपी में नोट किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं नोट किया तो वीडियो को पीछे लेके जाइए और एक बार जरा उसको नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखवाई है मैंने। सर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, all torts are civil wrong. क्या सर सारे टॉर्ट सिविल रॉन्ग होते हैं? सर अभी हमने बोला था सिविल रॉन्ग तो तीन तरीके के होते हैं। हाँ sir, civil wrong breach of contract भी होता है, civil wrong breach of trust भी होता है, और कुछ बच गया तो वो टॉर्ट भी होता है। इसका मतलब जितने भी टॉर्ट होंगे सर वो सिविल रॉन्ग तो होंगे, ये बात तो गारंटीड है। जितने भी टॉर्ट होंगे वो सिविल रॉन्ग तो होंगे ही होंगे। सर क्या सारे के सारे सिविल रॉन्ग टॉर्ट होंगे? नहीं सर, ये स्टेटमेंट गलत लग रहा है। सर सारे के सारे सिविल रॉन्ग टॉर्ट नहीं होते, सिविल रॉन्ग तो तीन तरीके के होते हैं, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भी, और उसके अलावा जो बच गया वो वो है टॉर्ट। तो इसका मतलब सर जो पहला स्टेटमेंट आपने बोला ना, ये तो करेक्ट है सर, ये तो ट्रू है, ट्रू ट्रू, इसको हटा दो सर। लेकिन सर जो सर आपने दूसरा स्टेटमेंट बोला ना सर वो गलत है, it is false, it is false. इसका मतलब सर अगर हम बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट लिखें, दोनों तरफ करेक्ट लिखें, तो हम ऐसे लिखेंगे sir, all torts are civil wrong. Sir जितने भी टॉर्ट होते हैं वो सब सिविल रॉन्ग होते हैं, but but all civil wrongs are not tort. बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है सर, एग्जाम में पूछा जाता है आपसे एमसीक्यू में, ऐसे ही स्टेटमेंट लिखा जाएगा और आपसे पूछा जाएगा ये स्टेटमेंट करेक्ट है या नहीं। ऐसे भी लिख दिया जा सकता है all torts are not civil wrong, आपसे पूछा जाएगा it is true और फॉल्स, पूछा जाएगा सर, बिल्कुल पूछा जा सकता है सर। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया। ठीक सर, अब मैं आपको थोड़ा सा मैटर पढ़ाता हूँ कि सर कानून में, या हम ऐसे बोले कानून तो इसके रिगार्डिंग है ही नहीं सर, लेकिन फिर भी हम टॉर्ट को कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से पढ़ेंगे तो जिससे हमको समझ में आए कि ये टॉर्ट वर्ड ओरिजिनेट कहाँ से हुआ, ये एक्चुअल में है क्या।
ठीक सर। अच्छा, हम ऐसे भी बोलते हैं कि कोर्ट के कुछ जुडिशियल डिसीजंस होते हैं। जुडिशियल डिसीजन का मतलब कोर्ट के द्वारा लिया हुआ कोई डिसीजन। कोर्ट का मतलब किसी एक पर्टिकुलर जज ने कोई डिसीजन सुनाया और उसी डिसीजन को हम कानून मान के आगे उस पर्टिकुलर डिसीजन को फॉलो करते हैं। जितने भी टॉट के रिगार्डिंग रेमेडीज होती हैं सर, वो कहीं ना कहीं इन जुडिशियल डिसीजंस के बेसिस पे चलती हैं, क्योंकि पार्लियामेंट के द्वारा बनाया हुआ कोई लॉ टॉट के रिगार्डिंग फ्रेम्ड नहीं है। ठीक सर, कहते ध्यान से देखिए पहला स्टेटमेंट क्या लिखा है। जो जो वर्ड मैंने रेड में हाईलाइट किए हैं ना, ये आपसे एमसीक्यू फॉर्म में, fill in the blanks form में पूछे जा सकते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट लिखा होगा, ये पर्टिकुलर रेड वर्ड जो है ये ब्लैंक होगा और आपको नीचे कुछ ऑप्शंस दिए होंगे, उसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। कहने लिखा था वर्ड टॉट, जो ये वर्ड है टॉट, कहते हैं it is a French equivalent of English word wrong. कह रहे हैं सर हम ऐसे बोलते हैं कि जो इंग्लिश वर्ड में, इंग्लिश में वर्ड है रॉन्ग, उसी को फ्रेंच में क्या बोल दिया गया, टॉट। इसका मतलब हम ऐसे बोल देते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज में तो हम एक पर्टिकुलर गलती को बोलते हैं रॉन्ग, हिंदी में बोल रहे हैं गलती, इंग्लिश में बोल रहे हैं रॉन्ग, फ्रेंच में क्या बोलेंगे टॉट। इसका मतलब sir tort is a synonymous word या it is a alternative word of the word wrong. Sir ठीक है, रोमन लॉ में सर, रोमन लॉ में इस पर्टिकुलर टॉट वर्ड को क्या नाम बोला जाता है, डिलिक्ट। क्या बोला जाता है, डिलिक्ट। डिलिक्ट भी बोल सकते हैं, ठीक सर, डिलिक्ट। इसका मतलब tort, wrong, delict, they all are somewhat alternative. ठीक सर, कहते हैं वर्ड लेकिन टॉट ओरिजिनेट कहां से हुआ सर? ये तो पता लग गया कि एक रॉन्ग को हम गलती, गलती को इंग्लिश में रॉन्ग बोलते हैं, गलती को इंग्लिश में रॉन्ग बोलेंगे, बट गलती को फ्रेंच में क्या बोलेंगे, टॉट बोलेंगे। रोमन लॉ में क्या बोलेंगे, डेलिक्ट बोलेंगे, डेलिक्ट बोल सकते हैं। सर फिर ये वर्ड टॉट आया कहां से? कहते हैं tort is derive from a Latin word tortum. Sir Latin में एक वर्ड है टॉर्टम, जिससे एक पर्टिकुलर वर्ड ओरिजिनेट होकर आया टॉट। आपके एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से ये दो question very important, most important, आपको पढ़ने ही होंगे। तो सर हम ऐसे बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं कि एक गलती अंग्रेजी में बोली जाती है रॉन्ग, उसी गलती को फ्रेंच में बोला जाता है टॉट, उसी गलती को रोमन लॉ में बोला जाता है डिलिक्ट। सर ये वर्ड टॉट ओरिजिनेट कहां से हुआ? सर ये word tort Latin word tortum से ओरिजिनेट हुआ। ठीक सर, ठीक सर, आगे बढ़िए सर, आगे बढ़ते हैं ध्यान से। कहते हैं लिखा thus, thus simply stated tort means wrong. इसका मतलब अगर हम नॉर्मल वर्ड्स में बोलें, एक लेमैन लैंग्वेज में बोले, तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि कोई भी गलती टॉट है। बट एवरी रॉन्ग और रॉन्गफुल एक्ट, सर किसी ने एक पर्टिकुलर पर्सन ने कोई गलती कर दी या किसी ने कोई किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने कोई एक्टिविटी कर दी जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि उसका किया हुआ काम गलत है, It is not a tort, but every wrong और wrongful act is not a tort. Sir हर गलती टॉर्ट नहीं होती, गलती तो प्राइवेट भी हो सकती है, गलती तो पब्लिक भी हो सकती है। पब्लिक होगी तो क्राइम बन जाएगी, प्राइवेट होगी तो तीन कैटेगरी में आएगी। अगर वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, अगर वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है, तो वो टॉर्ट है। इसका मतलब हम सारी गलतियों को टॉर्ट नहीं बोल सकते। वैसे sir tort is really a kind of civil wrong as opposed to criminal wrong. हाँ सर, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि टॉर्ट एक क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है, टॉर्ट बल्कि क्या है, एक सिविल रॉन्ग है। ठीक सर, कहते हैं wrongs in law are either public और प्राइवेट। ओ हो हो, ये तो वही बात हो गई सर जो आपने बताई, बिल्कुल वही बात हो गई। साफ बता दिया गया कि सर जितनी भी गलतियां हैं वो दो तरीके की हो सकती हैं, या तो पब्लिक या प्राइवेट। पब्लिक होगी तो क्राइम, प्राइवेट होगी तो टॉर्ट। नहीं सर, प्राइवेट होंगी तो तीन तरीके की हो सकती हैं। बिल्कुल सही बात। कौन कौन सी तीन तरीके की? Breach of contract, breach of trust या फिर बचा कुचा टॉर्ट। ठीक सर, फिर कहते हैं पब्लिक रॉन्ग्स क्या होते हैं, तो कहते हैं अभी हम पढ़कर आए हैं sir, public wrongs are the violations of public law. Sir जो पब्लिक रॉन्ग है ना, वो कहीं ना कहीं आपने किसी एक ऐसी चीज का वायलेशन कर दिया है। वायलेशन का मतलब आप हम ऐसे बोलते हैं, एक रूल बना था आपने उसको तोड़ दिया, एक बात करने से मना की गई थी आपने कर दी, एक एक्टिविटी आपको करने से रोकी गई थी आपने कर दी, एक एक्टिविटी थी जो किसी भी पर्टिकुलर पर्सन को नहीं कमिट करनी थी, एक्टिविटी ऑफ मर्डर कमिट नहीं करना था बट आपने कर दिया, आपने पब्लिक रॉन्ग का वायलेशन कर दिया। And hence it amount to be offence against the state. और सर अगर आपने कोई क्रिमिनल एक्टिविटी की है तो सरकार की ये ड्यूटी बनती है कि वो आपको सजा दिलवाए। सर ध्यान रखिएगा, अगर आपने कोई प्राइवेट रॉन्ग किया है, किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के साथ कुछ गलत किया है जो कि क्राइम नहीं है, तो वो एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल जिसकी, जिसको नुकसान हुआ है आपकी की हुई गलती की वजह से, आपको उसको कंपनसेशन देना होगा। प्राइवेट रॉन्ग्स में तो क्या हो जाता है सर, नोट कर लीजिएगा सर, जो प्राइवेट रॉन्ग्स होते हैं इनमें जो रेमेडी मिलती है, क्या मिलती है सर, रेमेडी मिलती है। जिसके साथ गलत हुआ होता है वो कहता है हमको कंपनसेशन दिलवा दो सर, जो हमको नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करवा दो। लेकिन अगर पब्लिक रॉन्ग होता है सर, क्या होता है, पब्लिक रॉन्ग होता है, तो सर पब्लिक रॉन्ग में भरपाई नहीं होती, बल्कि वहां पे तो पनिशमेंट दी जाती है। क्या दी जाती है सर, पनिशमेंट दी जाती है। तो सर हम ऐसे बोल रहे हैं कि अगर आपने कोई सिविल रॉन्ग कमिट किया तो वहां पे तो भरपाई हो जाएगी नुकसान की, क्रिमिनल रॉन्ग कमिट किया तो भरपाई नहीं होगी, सजा मिलेगी। और सजा दिलाने की किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सर, सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी। तभी वर्ड क्या लिख दिया, स्टेट। कहते हैं while private wrongs are the breaches of private law, that is wrongs against individual. Private wrong का तो मतलब एक पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट आपने कुछ गलत किया। पब्लिक रॉन्ग का मतलब शायद ऐसा हो सकता है कि आप एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के अगेंस्ट कुछ गलत करो, बट उसका इंपैक्ट सोसाइटी एट लार्ज पे पड़ेगा। आपने किसी का मर्डर कर दिया तो नुकसान तो एक इंडिविजुअल का हुआ, लेकिन उस मर्डर की वजह से ऐसे बोलते हैं पूरा मोहल्ला, पूरा एरिया, पूरा शहर दहशत में आ गया है। तो सर ये तो फिर एक क्रिमिनल एक्टिविटी हो गई। यस, कहते हैं पब्लिक रॉन्ग्स और crimes are those wrongs which are made punishable under the penal law. Penal law मतलब sir Indian Penal Code belonging to the public law group. बिल्कुल क्लियर बात है सर, हमको ये बात तो हमने अब समझाई दी, हमको समझ में आ गई। हाँ सर, अब हम एक क्रक्स निकालें तो सर क्रक्स ये बनकर आता है कि tort means a civil wrong, but but important point ध्यान मार्क करिए, which is not exclusively the breach of a contract और the breach of trust. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। कहते हैं इसका मतलब हम ये तो कह सकते हैं कि टॉर्ट एक सिविल रॉन्ग है, बट वो सिविल रॉन्ग होने के बावजूद ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं होना चाहिए। अगर एक पर्टिकुलर गलती, एक particular civil wrong breach of contract है तो वो टॉर्ट नहीं हो सकता। अगर वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है तो वो टॉर्ट नहीं हो सकता। अगर कोई सिविल रॉन्ग ना ही ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है ना ही ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है तो ही वो क्या है, एक टॉर्ट है। ओह ठीक सर, इसका मतलब से लिखा है the distinction between civil wrong and criminal wrong depends on the nature of the appropriate remedy provided by law. Sir civil wrong में जो आपको रेमेडी मिलती है वो कैसी मिलती है, कंपनसेशन की, सर नुकसान की भरपाई करवा दी जाती है। लेकिन क्रिमिनल रॉन्ग में जो आपको यहाँ पर रेमेडी मिलती है वो किस फॉर्म में मिलती है सर, पनिशमेंट की फॉर्म में। पनिशमेंट किसको मिलती है, ऑफेंडर को। ऑफेंडर कौन होता है सर, वो पर्टिकुलर पर्सन जिसने क्राइम किया है, जिसने क्रिमिनल एक्टिविटी की है, वो है एक ऑफेंडर। और ऑफेंडर को यहाँ पे क्या मिलती है, क्रिमिनल रॉन्ग में सजा मिलती है। ठीक सर। सर इसके अलावा हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट चार चीजें आती हैं टॉर्ट की, different different authors, different different lawyers के थ्रू क्या डेफिनेशन दी हुई है। सर टॉर्ट की डेफिनेशन वैसे लिमिटेशन एक्ट आप पढ़ेंगे कभी सीएस एग्जीक्यूटिव में, लिमिटेशन एक्ट एक ऐसा एक्ट है जो कहता है कि एक पर्टिकुलर पर्सन को अगर कोर्ट के थ्रू रेमेडी लेनी है तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर अंदर रेमेडी ले ले। अगर वो टाइम पीरियड एक बार एक्सपायर हो गया तो कोर्ट के थ्रू रेमेडी नहीं ले पाओगे। इसका मतलब सर लिमिटेशन एक्ट एक लिमिटेशन टाइम पीरियड देता है। वो कहता है इतने समय के अंदर अंदर रेमेडी अगर कोर्ट से क्लेम करनी हो तो कर लेना, अगर उतने समय के अंदर अंदर कोर्ट से रेमेडी क्लेम नहीं की तो बाद में रेमेडी क्लेम करने का मौका नहीं मिलेगा। रेमेडी का मतलब क्या है सर? रेमेडी का मतलब है आप अपने नुकसान के बदले में क्या चाहते हैं, आपके साथ जो गलत हुआ है उसके बदले में क्या चाहते हो। सर हम ऐसे बोलते हैं अगर मेरे साथ कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी होती है तो मैं तो ऑफेंडर को सजा दिलाना चाहूँगा, लेकिन अगर मेरे अगेंस्ट कोई सिविल रॉन्ग कमिट होता है तो मैं बोलूँगा सर उस पर्टिकुलर एक्टिविटी की वजह से जो मेरे को नुकसान हुआ है ना उसकी भरपाई करवा दीजिए। लेट से ऐसे बोल देते हैं, लेट से ऐसे बोल देते हैं कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने बहुत तेज से थप्पड़ मारा, इतनी तेज थप्पड़ मारा एक छोटे बच्चे को कि उसको फीवर हो गया। ओहो सर ये तो बहुत गलत बात है।
ये तो बहुत गलत बात है सर। ऐसा ऐसी सिचुएशन में हम ऐसे बोलते हैं कि उस बच्चे की रिकवरी में जितना पैसा खर्च हुआ वो हमको दिलवा दीजिए कंपनसेशन के फॉर्म में। बच्चे के पेरेंट्स कह रहे हैं सर जिसने थप्पड़ मारा उनसे बोलिए कि जितना पैसा हमने अपने बच्चे की हेल्थ को रिकवर करने में लगाया है उसके बदले में भरपाई कर दें। ठीक सर। कहते हैं अब लिमिटेशन एक्ट टॉर्ट को कैसे डिफाइन करता है? कहते हैं देखा tort means a civil wrong which is not exclusively a breach of contract और अ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। अरे सर ये तो हम पहले ही पढ़ के आ चुके हैं। हाँ सर पढ़ के तो आ चुके हैं, लेकिन एग्जाम में पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखिएगा, लिमिटेशन एक्ट ये डेफिनेशन देता है क्या कहता है? वो कहता है टॉर्ट एक ऐसा सिविल रॉन्ग है which is not exclusively a breach of contract और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। सर ये तो हम बिल्कुल अभी पिछले पंद्रह बीस मिनट से यही तो पढ़ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है सर, लिमिटेशन एक्ट की डेफिनेशन हमको बिल्कुल क्लियर हो गई। वो तो साफ साफ ये कहता है कि टॉर्ट एक सिविल रॉन्ग है, बस ध्यान ये रखिएगा वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं होना चाहिए। ठीक सर, क्लियर है बात। कहाँ लिखा हुआ है सर? सर लिमिटेशन एक्ट के सेक्शन टू क्लॉज एम में लिखा हुआ है। सर अभी इसको कैसे पढ़ते हैं वो मैं आपको बता दूंगा, अभी आप सेक्शन टू क्लॉज एम ध्यान रखिए। ठीक सर। कहते हैं फिर एक और, एक और ज्यूरिस्ट, ज्यूरिस्ट कौन होते हैं सर? जिन्होंने लॉ बनाया होता है, जिन्होंने लॉ इनैक्ट किया। कहते हैं एक और ज्यूरिस्ट हैं जो लॉ को रिसर्च करते हैं लॉ पे। कहते हैं सैलमंड, सैलमंड ने लॉ को कैसे डिफाइन किया, टॉर्ट को कैसे डिफाइन किया, सॉरी। कहते हैं defined it as a civil wrong. कहते हैं वो भी कहते हैं कि सर जो टॉर्ट है ना वो एक सिविल रॉन्ग है for which the remedy is a common law action. Common law action का मतलब है सर, कॉमन लॉ का मतलब which is common for everyone, इसके रिगार्डिंग कोई स्पेसिफिक लॉ नहीं है। कहते लिखा civil wrong for which the remedy is a common law action for unliquidated damages. Sir जो नुकसान होते हैं ना वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है लिक्विडेटेड, एक होता है अनलिक्विडेटेड। लिक्विडेटेड का मतलब होता है जहां पर ये पता है कि अगर किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने ये गलती की तो उसको इतने रुपए का जुर्माना भरना पड़ेगा, उसको इतने रुपए का डैमेज रिसीव होगा। सर अगर मॉनेटरी टर्म्स में जो कंपनसेशन मिलने वाला है, क्या सर मॉनेटरी टर्म्स में, मॉनेटरी टर्म्स का मतलब मनी टर्म्स में जो कंपनसेशन का अमाउंट है अगर वो ऑलरेडी डिसाइडेड है, सर कंपनसेशन का अमाउंट अगर ऑलरेडी क्या है डिसाइडेड है, तो सर फिर वो बन जाता है लिक्विडेटेड डैमेज। क्या बन जाता है? Liquidated damage. लेकिन अगर किसी एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर केस में अगर वो पर्टिकुलर डैमेज का अमाउंट, वो कंपनसेशन का अमाउंट अगर डिसाइडेड नहीं है, डिसाइडेड नहीं है बल्कि कोर्ट डिसाइड करेगी कि कंपनसेशन कितना मिलना चाहिए, तो फिर वो हो जाती है अनलिक्विडेटेड डैमेज। इसका मतलब सर अगर हम मोटा-मोटा ऐसे देखें तो हम ऐसे बोलते हैं कि अगर आपको पता है कि नुकसान के केस में कंपनसेशन कितना मिलने वाला है तो लिक्विडेटेड डैमेज, नहीं पता तो अनलिक्विडेटेड डैमेज। और यहाँ टॉर्ट के लिए डेफिनेशन में क्या बोला गया है, वर्ड अनलिक्विडेटेड डैमेज हाईलाइट कर लीजिएगा।
कहते हैं सैलमंड कहते हैं एक सिविल रॉन्ग एक ऐसा सिविल रॉन्ग है, एक ऐसा रॉन्ग टॉट है, एक ऐसा सिविल रॉन्ग टॉट है जहां आपको रेमेडी मिलेगी in the name of unliquidated damage, लेकिन फिर इंपॉर्टेंटली मार्क करिएगा, and which is not exclusively the breach of contract और the breach of trust और अदर मेयरली इक्विटेबल ऑब्लिगेशन। या इसी से मिलता जुलता कोई ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या ब्रीच ऑफ ट्रस्ट से मिलती जुलती कोई ब्रीच हो गई तो वो स्पेसिफिकली उसमें कवर हो जाएगा, अदरवाइज सारे सिविल रॉन्ग कैसे हैं, टॉट है। ठीक सर। फिर इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आती है by Fraser. Fraser defines tort as an infringement of a right in rem, right in rem of a private individual. Right in rem of a private individual का मतलब है कि एक पर्टिकुलर प्राइवेट इंडिविजुअल के आपने एक प्राइवेट इंडिविजुअल के राइट्स का वायलेशन कर दिया, एक पर्टिकुलर प्राइवेट इंडिविजुअल के राइट का वायलेशन कर दिया, जिस पर्टिकुलर पर्सन के राइट का वायलेशन किया, आपकी की हुई एक्टिविटी की वजह से आपने giving him a right of compensation at the suit of the injured party. आपने जिस पर्टिकुलर पार्टी के राइट्स का वायलेशन किया, that particular party is termed here as an injured party. आपने जिस पर्टिकुलर, फिर से सुनिएगा, आपने जिस पर्टिकुलर पर्सन के राइट्स का वायलेशन किया, that particular party is injured party. और क्योंकि आपने उसके राइट्स का वायलेशन किया, आपने उसके साथ कुछ गलत किया, आपने उसके साथ एक प्राइवेट रॉन्ग कमिट किया, उस प्राइवेट इंडिविजुअल के राइट्स का आपने वायलेशन किया, वो आपसे यहाँ पे कंपनसेशन डिमांड करेगा, उसका राइट है, क्योंकि आपने पहले उसके साथ कुछ गलत किया। अगर आपने उसके साथ कुछ गलत ना किया होता तो उसके पास कंपनसेशन रिसीव करने का राइट नहीं आता। ठीक सर। फिर कहते हैं लास्ट में एक डेफिनेशन और दी है बाय विनफील्ड। कहते हैं ध्यान से देखिए क्या लिखा है, कहते हैं टॉर्शियस लायबिलिटी। सर कोई भी लायबिलिटी जो टॉर्ट से अराइज होती है वो लायबिलिटी कैसी होती है, टॉर्शियस लायबिलिटी। कहते हैं tortious liability arises from the breach of duty primarily fixed by law. This duty is towards person generally and its breach is redressable by an action for unliquidated damage. Sir important important बात अगर हम यहाँ पे करें तो सबसे पहले पहली बात ये बोलते हैं कि टॉर्ट, टॉर्शियस लायबिलिटी क्या है सर, जो एक ब्रीच ऑफ ड्यूटी से अराइज होती है। ब्रीच ऑफ ड्यूटी का मतलब एक पर्टिकुलर पर्सन को एक पर्टिकुलर एक्टिविटी करनी थी, उसने नहीं की, ब्रीच ऑफ ड्यूटी। एक पर्टिकुलर पर्सन को एक पर्टिकुलर एक्टिविटी एक मैनर में करनी थी, उसने वैसे नहीं की। एक पर्टिकुलर पर्सन को एक एक्टिविटी नहीं करनी थी, उसने फिर भी कर दी। This duty is towards persons generally. और सर ये ब्रीच ऑफ ड्यूटी कैसी है? सर ये एक ऐसी ड्यूटी है जो एक पर्टिकुलर पर्सन के रिगार्डिंग थी, एक इंडिविजुअल पर्सन के रिगार्डिंग। और अगर उसकी वो ब्रीच ऑफ ड्यूटी हो गई है, वो ब्रीच हो गया है, तो सर जो कंपनसेशन मिलेगा that is unliquidated damage. Liquidated नहीं, कौन सा डैमेज? अनलिक्विडेटेड। सर अगर मोटा मोटा हम बात करें इन डेफिनेशंस के थ्रू हमको क्रक्स क्या मिल रहा है, तो कह रहे हैं ध्यान से, tort is a species of civil injury. Sir tort क्या है? सिविल स्पीसीज, सिविल इंजरी का एक पार्ट है of wrong as oppose to criminal wrong. Tort एक क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है। And that every civil wrong is not a tort.
ये बहुत, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है सर, इसको मैं अलग से हाईलाइट करके आपको देता हूं। कहते हैं sir every civil wrong is not a tort. क्यों सर, क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि सर सिविल रॉन्ग तीन तरीके के होते हैं सर। कितने तरीके के? तीन। एक होता है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, एक होता है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, और जो लास्ट में बच जाता है वो क्या हो जाता है सर, वो हो जाता है टॉर्ट। क्या आपको क्लियर है सारी बातें? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है सर। सर एक बार जरा थोड़ा सा रिवाइज करा दो, रिवाइज करा दो सर, अभी हमने क्या पढ़ा। मैं क्या बोल रहा हूँ जरा बच्चे मेरी बात को ध्यान से समझो फिर से। क्या बोल रहा हूं मैं? मैंने बोला रॉन्ग कितने तरीके के होते हैं? दो तरीके के, सिविल, क्रिमिनल। सिविल का alternative name sir private wrong, criminal का alternative name sir public wrong. Sir जो क्रिमिनल एक्टिविटीज है वो कहाँ लिखी हुई है? इंडियन पीनल कोड में, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में, इंडियन एविडेंस एक्ट में, या किसी स्पेसिफिक लॉ में किसी एक्टिविटी को क्राइम बोल दिया जाए तो वो क्राइम बन जाता है। लेकिन सर, लेकिन अगर कोई एक्टिविटी ऐसी है जो कहीं पे भी क्राइम नहीं कही गई तो सर फिर वो सिविल रॉन्ग है। सर सिविल रॉन्ग होने का मतलब क्या वो टॉर्ट है? नहीं सर, जरा चेक करो, कहीं वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं है अंडर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, कहीं वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट तो नहीं है अंडर इंडियन ट्रस्ट एक्ट। अगर वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है, अगर वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भी नहीं है, तो फिर बच्चे वो टॉर्ट है। ओ हो हो, क्लियर है सर, क्लियर है, समझ में आ गई बात। फिर मेरी बात को फिर ध्यान से समझिए सर। सर टॉर्ट है सर, इसका मतलब टॉर्ट एक सिविल नेचर का पार्ट है। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, टॉर्ट एक सिविल नेचर का पार्ट है। सर टॉर्ट क्या क्रिमिनल एक्टिविटी? नहीं सर, टॉर्ट क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं। सर टॉर्ट में लिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं या अनलिक्विडेटेड? बच्चे अनलिक्विडेटेड होते हैं। कैसे होते हैं? अनलिक्विडेटेड। अनलिक्विडेटेड का मतलब बताओ। अनलिक्विडेटेड का मतलब है एक ऐसा डैमेज, एक ऐसे नुकसान की आप भरपाई कर रहे हो जिसमें जितना नुकसान हुआ है वो कैलकुलेट करेगी कोर्ट, वो पहले से डिसाइडेड नहीं है। सर अगर एक मॉनेटरी कंपनसेशन पहले से डिसाइडेड है तो वो लिक्विडेटेड बन जाता है, पहले से डिसाइडेड नहीं है तो अनलिक्विडेटेड बन जाता है। ठीक सर, आइए सर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और क्या बात लिखी हुई है यहाँ पे। अब सर आती है sir general conditions of liability for a tort. कब हम मानेंगे कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने टॉर्ट कमिट कर दिया? तो मैं ऐसे बोलते बहुत सिंपल लाइनें लिखी हुई हैं, आपको एक एक बार पढ़ने में समझ में आ जाएंगी। लिखा है tort consist in some act done by the defendant. Who is defendant? ध्यान रखिएगा सर, जिसने टॉर्ट कमिट किया, जिसने टॉर्ट कमिट किया वो बन जाता है डिफेंडेंट। फिर ध्यान से सुनिएगा सर, हम इसको नाम देते हैं टॉर्ट फीजर। टॉर्ट फीजर का मतलब who have committed a tort. Sir और कोई नाम दे सकते हैं? सर लिख देते हैं रॉन्ग डूअर, जिसने गलती की। सर जनरली हम पहले नाम डिफेंडेंट नहीं देते, पहले हम नाम देते टॉर्ट फीजर, नहीं तो इंग्लिश में बोल देते थे wrong doer. The person who has committed a tort, the person who has committed a civil wrong named as tort, that particular person is a tortfeasor और he is a wrong doer. ठीक सर, बिल्कुल ठीक सर। सर फिर ध्यान से सुनिएगा, जिसके अगेंस्ट टॉर्ट कमिट हुआ है, जिसके अगेंस्ट टॉर्ट कमिट हुआ है सर जिसके अगेंस्ट टॉर्ट कमिट हुआ है सर वो तो वो पार्टी होगी जो इंजर्ड पार्टी है। सर कौन सी पार्टी? इंजर्ड पार्टी, जिसको नुकसान हुआ है। सर ये इंजर्ड पार्टी को कोई और नाम दे सकते हैं? सर दे सकते हैं प्लेंटिफ। ध्यान रखिएगा, अगर किसी ने किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के राइट्स का वायलेशन किया तो सर जिसको नुकसान हुआ है वही तो कोर्ट में जाएगा। वो कोर्ट में जाके क्या बोलेगा? सर मेरे राइट्स का वायलेशन हुआ है, हमको रेमेडी क्लेम करनी है, रेमेडी दिलवाई जाए। कोर्ट पूछेगी बताओ तुम्हारे साथ जिसने भी गलत किया उसका नाम बताओ। सर जिसने भी गलत किया वो टॉर्टफीजर है, वो कौन है? रॉन्ग डूअर है। उसको नाम यहाँ पे नाम क्या दिया गया? डिफेंडेंट। इसको क्या बोला गया? प्लेंटिफ। इसका मतलब सर कोर्ट में कौन जाता है? सर सबसे पहले मैटर लेके जो पार्टी जाती है वो होती है प्लेंटिफ। प्लेंटिफ कौन होती है सर? इंजर्ड पार्टी, जिसके अगेंस्ट टॉर्ट कमिट किया गया। सर वो क्या बोलती है? आरोप लगाती है। आरोप को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं सर? एलिगेशन लगाती है। क्या लगाती है? एलिगेशन। आरोप लगाती है कि सर इस पर्टिकुलर पार्टी ने मेरे अगेंस्ट टॉर्ट कमिट किया है। ठीक सर, कहते हैं in general a tort consist in some act. Sir tort क्या है? एक ऐसी एक्टिविटी है which is done by defendant whereby, ध्यान से कहते हैं एक ऐसी एक्टिविटी जो डिफेंडेंट ने कमिट की है जिसकी वजह से whereby he has without just cause और excuse cause some form of harm to the plaintiff. Sir defendant की की गई उस गलती की वजह से, या हम गलती चलो छोड़ देते हैं, हम ऐसे बोलते हैं डिफेंडेंट की की गई उस एक्टिविटी की वजह से अगर प्लेंटिफ को कोई नुकसान हुआ है तो हम बोल देंगे कि कोई टॉर्ट कमिट हुआ है। क्या बोल देंगे? टॉर्ट कमिट हुआ है। या हम ऐसे भी बोल दें अगर डिफेंडेंट की की हुई किसी गलती की वजह से या अगर डिफेंडेंट की की हुई किसी एक्टिविटी की वजह से एक पर्सन का लीगल राइट वायलेट हो जाता है, ये बहुत स्पेसिफिक डेफिनेशन में बोल रहा हूं और आप बहुत अच्छे से मेरे वर्ड्स को मार्क करिए। मैं क्या बोल रहा हूं, डिफेंडेंट की की हुई किसी एक्टिविटी की वजह से अगर प्लेंटिफ का लीगल राइट वायलेट हो जाता है तो हम बोल देंगे टॉर्ट कमिट हो गया। सर लीगल राइट वायलेट हुआ है तो शायद कुछ नुकसान भी हुआ होगा सर, लेकिन ध्यान रखिएगा नुकसान सेकेंडरी है, पहले लीगल राइट का वायलेशन होना जरूरी है। अगर लीगल राइट का वायलेशन नहीं हुआ तो शायद टॉर्ट कमिट नहीं हुआ। अभी हम नीचे पढ़ेंगे, ध्यान रखिएगा लीगल राइट का वायलेशन होना जरूरी है। लीगल राइट का वायलेशन नहीं हुआ तो शायद ऐसा हो सकता है टॉर्ट कमिट ना हुआ हो। लीगल राइट का वायलेशन, मैं वापस से लिख रहा हूं, वायलेशन ऑफ लीगल राइट, मेरे वर्ड्स को मार्क, मार्क करिए। Violation of legal rights is a must, must, must होना ही चाहिए।
वायलेशन ऑफ लीगल राइट, ठीक सर। क्या लिखा, in order to constitute a tort the following conditions are to be satisfied. अगर आप ऐसे कहते हैं कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने टॉर्ट कमिट किया है तो कुछ नेसेसरी कंडीशंस का सेटिस्फाई होना जरूरी है। सर क्या है वो कंडीशन? पहली कंडीशन लिखा, there must be a wrongful act और omission on the part of the defendant. Sir एक रॉन्गफुल एक्ट होना चाहिए। सर वो रॉन्गफुल एक्ट किसने कमिट किया होगा? डिफेंडेंट ने कमिट किया होगा। सच एक्ट और omission should result in legal damage to the plaintiff. और सर उस की हुई डिफेंडेंट की एक्टिविटी की वजह से नुकसान हुआ हो किसको? प्लेंटिफ को। जो जो चीजें मैं हाईलाइट कर रहा हूं आप भी हाईलाइट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर लिखा सर अगर हम ऐसे बोले डिफेंडेंट की की हुई गलती की वजह से प्लेंटिफ को नुकसान हुआ तो कुछ ना कुछ लीगल रेमेडी भी होगी। क्या होगी? Legal remedy. इसका मतलब सर पहले नंबर पे हम ऐसे बोलते हैं, मैं चीजें रब करता हूं जरा थोड़ी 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 सी जगह बनाता हूं और यहाँ पे चीजें मैं आपको मार्क कराता हूँ। क्या सर चीजें मार्क कराओगे सर? आओ बता देते हैं जनरल कंडीशंस क्या होती हैं सिंगल वर्ड में। सर हम ऐसे बोलते हैं there should be some wrongful activity, बिल्कुल सही बात है सर। उस रॉन्गफुल एक्टिविटी को किसने कमिट किया है? सर डिफेंडेंट ने कमिट किया है, बिल्कुल सही बात। क्या सर उस रॉन्गफुल एक्टिविटी की वजह से कोई लीगल डैमेज भी हुआ होगा? हाँ सर बिल्कुल होना चाहिए। लीगल डैमेज किसको होगा? प्लेंटिफ को होगा। सर कुछ नुकसान तो होना, क्या हो, नुकसान हुआ होगा तो ही तो हम मानेंगे कि वो रॉन्गफुल एक्टिविटी है। फिर हम ऐसे बोलेंगे अगर नुकसान हुआ है तो क्या लीगल रेमेडी भी होगी? हाँ सर बिल्कुल सही बात है, लीगल रेमेडी भी होगी। इसका मतलब हम ऐसे बोल रहे हैं there should be a wrongful activity, उस रॉन्गफुल एक्टिविटी की, की वजह से प्लेंटिफ को नुकसान हुआ हो और उस नुकसान की रेमेडी भी अवेलेबल हो। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा सर, जो अभी आपने बोला ना नुकसान हुआ हो, लीगल डैमेज, सर ये लीगल डैमेज हम तभी लीगल मानेंगे, या हम ऐसे बोलेंगे उस नुकसान को हम तभी लीगल मानेंगे जब वायलेशन ऑफ लीगल राइट हो। क्या हो? Violation of legal right. Sir हम तब एक पर्टिकुलर डैमेज को लीगल डैमेज मानेंगे जब हम ऐसे बोलेंगे कि सच में प्लेंटिफ का कोई लीगल राइट वायलेट हुआ है। अगर प्लेंटिफ का लीगल राइट वायलेट नहीं हुआ तो हम बोलेंगे कि सेकंड नंबर वाली कंडीशन फुलफिल ही नहीं हुई। ओहो ऐसी बात है सर, आओ जरा डिटेल में एक्सप्लेन करो सर। नीचे देखो लिखा हुआ है लीगल डैमेज। सर नुकसान दो तरीके के बताए गए। लीगल डैमेज, सर ये लीगल डैमेज क्या होता है ध्यान से देखिएगा। लिखा है it is not every damage that is a damage in the eye of law. Sir सारे नुकसान कानून की नजरों में शायद नुकसान नहीं है, कुछ ऐसे भी नुकसान हैं जिसमें हमको साफ पता लग रहा है नुकसान हुआ है, बट कानून कहता है वो नुकसान नुकसान है ही नहीं। सर ये कैसे हो सकता है? एग्जाम्पल देते हैं सर। मैं ऐसे बोलता हूं एक पर्टिकुलर पर्सन है मिस्टर अजय। मिस्टर अजय की एक दुकान है से कन्फेक्शनरी की। किसकी दुकान है सर? कन्फेक्शनरी की।
सर ये मिस्टर अजय की इकलौती कन्फेक्शनरी की दुकान है एक पर्टिकुलर एरिया में। उस पर्टिकुलर एरिया में रहने वाले लोग अगर कोई भी पर्टिकुलर कन्फेक्शनरी आइटम परचेज करने जाते हैं तो मिस्टर अजय के पास ही जाते हैं। मिस्टर अजय एक मोनोपोली क्रिएट करके बैठे हैं। मोनोपोली आपने वर्ड सुना होगा इकोनॉमिक्स में। मोनोपोली का मतलब इकलौता सेलर है और मार्केट में कोई है ही नहीं इसको टक्कर देने के लिए। सर लेकिन यहाँ पर आ गए मिस्टर विजय और थोड़े दिनों के बाद मिस्टर विजय ने भी अपनी एक कन्फेक्शनरी की दुकान खोल ली मिस्टर अजय के बिल्कुल बगल में। अच्छा सर अब क्या होगा? सर मिस्टर अजय की पहले इकलौती कन्फेक्शनरी दुकान थी, किसी को कोई भी कन्फेक्शनरी आइटम परचेज करना होता था वो मिस्टर अजय की दुकान पे जाता था। लेकिन सर अब तो मिस्टर विजय की कन्फेक्शनरी की दुकान भी बगल में खुल गई है, अब कस्टमर बट गए हैं। पहले सारा कस्टमर अजय के पास जाता था, अब उसमें से थोड़ा कस्टमर विजय के पास भी जाने लग गया। सर क्या अजय को नुकसान नहीं हुआ? सर नुकसान तो हुआ। सर नुकसान कैसा हुआ? सर मॉनेटरी लॉस हुआ। कैसा? सर मनी टर्म्स में लॉस हुआ। अजय का पहले प्रॉफिट ज़्यादा था, अब कम हो गया। अजय की पहले रेवेन्यू ज़्यादा थी, अब कम हो गई। सर क्या बोल दे नुकसान हुआ है? हाँ सर नुकसान तो हुआ है। सर नुकसान किसकी वजह से हुआ है? विजय की नई कन्फेक्शनरी दुकान खोलने की वजह से। सर लेकिन ध्यान से सुनिएगा, क्या यहाँ पे विजय ने, हम ऐसे बोल दें कि विजय ने सच में कोई लीगल राइट वायलेट किया है? क्या कंपटीशन करना कहीं से भी गलत बोला गया है? बिल्कुल नहीं। क्या सर मिस्टर विजय ने कोई ऐसी एक्टिविटी की है जो गलत है? सर मिस्टर विजय ने क्या किया? कुछ गलत नहीं किया, उसने तो सिर्फ कंपटीशन दिया है मिस्टर अजय को। यहां पर भले ही मिस्टर विजय की एक्टिविटी की वजह से मिस्टर अजय को नुकसान हुआ, लेकिन ये कोई लीगल डैमेज नहीं है। ओहो ये बात है सर, बिल्कुल ठीक बात सर। इसका मतलब यहाँ पे अजय को नुकसान हुआ, अजय ने प्लेंटिफ बनकर सूट फाइल किया। सूट फाइल करने का मतलब कोर्ट में केस फाइल किया मिस्टर विजय के अगेंस्ट। मिस्टर विजय यहाँ पे डिफेंडेंट बोले गए, लेकिन मिस्टर विजय कहते हैं सर मेरे अगेंस्ट टॉट की लायबिलिटी तो तब क्रिएट होगी जब मैंने कोई लीगल राइट का वायलेशन किया हो। मैंने कोई भी लीगल राइट का वायलेशन नहीं किया। कंपटीशन करना मेरा भी राइट है, दुकान खोलना मेरा भी राइट है, कन्फेक्शनरी की दुकान मैं भी खोल सकता हूँ, इसमें मैंने गलत क्या किया? भले ही मेरी एक्टिविटी से मिस्टर अजय को नुकसान हुआ, लेकिन सर मैंने कुछ गलत नहीं किया। इसको हम इस कंसेप्ट में पढ़ते हैं। सर ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ था, तभी लिखा था it is not every damage that is a damage in the eye of law. अभी हमने पढ़ लिया sir, it must be damage which the law recognises as such. Sir वो लीगल डैमेज तभी माना जाएगा, हम ऐसे बोलते हैं एक नुकसान लीगल डैमेज तब माना जाएगा जब लॉ की नज़रों में वो नुकसान हो। कह रहे in other words there should be legal injury और invasion of the legal right. ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, invasion of the legal right. Invasion का मतलब वायलेशन ऑफ लीगल राइट।
Violation of legal right. फिर second number, in the absence of an infringement of a legal right, अगर इन्फ्रिंजमेंट ऑफ लीगल राइट नहीं है तो an action does not lie. अगर एक infringement of legal right present नहीं है तो फिर वो पर्टिकुलर एक्शन क्रिएट ही नहीं होगा, रेमेडी मिलेगी ही नहीं। सर इस कंसेप्ट को ना हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक बोलते हैं सर डैमनम साइन इंजूरिया। ओहो सर ये लाइन को याद करनी पड़ेगी, ये स्टेटमेंट बिल्कुल करना पड़ेगा। डैमनम साइन इंजूरिया, सर डैमनम का मतलब है डैमेज, डैमेज, साइन का मतलब है विदाउट, इंजूरिया का मतलब है इंजरी, और हम ऐसे बोल रहे हैं डैमेज विदाउट इंजरी, नुकसान तो हुआ है सर लेकिन कोई लीगल राइट वायलेट नहीं हुआ। क्या सर बोल दे कंपटीशन का एग्जाम्पल यहाँ पे सबसे बेस्ट फिट बैठेगा जो अभी पढ़कर आए थे अजय विजय का। बिल्कुल सही बात है, अभी तो नीचे एग्जाम्पल देखो दिया हुआ है, लिखा where the damage results from an act. Sir नुकसान तो हुआ है एक एक्टिविटी की वजह से, done in the exercise of legal right, लेकिन सर जिस पर्टिकुलर पर्सन ने वो एक्टिविटी की है वो उसका लीगल राइट था, उसने कोई लीगल राइट का वायलेशन किया ही नहीं। तभी लिखा thus if I own a shop, मेरी एक शॉप है, and you open a shop in the neighbourhood, और आपने मेरे बगल में दुकान खोल ली, as a result of which, जिसकी वजह से I lose some customers and my profits fall off, जिसकी वजह से पहले जो कस्टमर सिर्फ मेरे पास आता था अब आपके पास जाने लग गया, जिसकी वजह से मेरा प्रॉफिट घट गया। कहते हैं but I can not sue you for the loss in profits, but मैं आपके अगेंस्ट इस पर्टिकुलर नुकसान के लिए केस फाइल नहीं कर सकता, because you are exercising your legal right, क्योंकि आप मेरे लीगल राइट का वायलेशन कर ही नहीं रहे, आप तो एक ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो जो बिल्कुल लीगल है आपके एंड पे। ठीक सर, इसका मतलब तभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा था सर, डैमनम का मतलब क्या था, harm, loss, damage in respect of money, comfort, health etcetera. हमारे एग्जाम्पल में सर मनी का नुकसान था। इंजूरिया क्या था, it means infringement of a right, but हमने पढ़ा क्या, damage without infringement of a right. ओ हो हो, लेकिन अभी तो हम पढ़कर आए थे इन्फ्रिंजमेंट ऑफ अ राइट तो होना जरूरी है, वरना रेमेडी नहीं मिलती। बिल्कुल ठीक बात सर। फिर सर सेकंड कंसेप्ट आता है इंजूरिया साइन डैमनम। सर ये क्या होता है? सर ये बिल्कुल उल्टा, हम क्या बोल रहे हैं, इंजरी है, इंजरी है बट विदाउट डैमेज, इंजरी है बट विदाउट डैमेज। इसका मतलब सर इंजरी का मतलब क्या था, violation of a legal right, violation हुआ है सर लीगल राइट का बट विदाउट एनी लॉस, Without any damage, without any loss. इसका मतलब सर शायद हमको कोई नुकसान ना हुआ हो, बट मेरा वायलेट, मेरा लीगल राइट अगर वायलेट हुआ है तो मेरे को रेमेडी मिलेगी। भले ही मेरे को नुकसान ना हुआ हो, लेकिन अगर मेरा लीगल राइट वायलेट हुआ है तो मेरे को रेमेडी मिलेगी। एग्जाम्पल दो सर, एग्जाम्पल ये कैसे हो सकता है सर जब हमको नुकसान ही नहीं हुआ तो रेमेडी किस बात की? एग्जाम्पल देते हैं सर, ध्यान से देखिए क्या है। सर एक पर्टिकुलर पर्सन है जो 19 साल का है, एक मिस्टर, एक मिस्टर रोनी है, रोनी, रोनी, वो सर बड़ा यूनिक सा नाम ले लिया, कोई बात नहीं सर। एक मिस्टर रोनी है जो 19 साल के हैं सर, 19 साल के हैं तो he is having a right, right to vote. Sir ये वोट दे सकते हैं सर, 18 साल के ऊपर हैं, वोट दे सकते हैं सर। ये वोट देने गए, इनके पास वोटर आईडी है, बिल्कुल सही बात सर। सर वोटर आईडी के साथ साथ वोटर लिस्ट में इनका नाम भी है। ये वोट देने गए अपना वोटर आईडी लेकर, बिल्कुल सही सर। लेकिन, लेकिन सर जहां पे इनका बूथ था, जहां इनको वोट जाके डालना था, वहां के बूथ ऑफिसर ने, पोलिंग ऑफिसर ने इनके वोट देने के राइट को रोक दिया, ये कहते हुए कि मिस्टर रोनी आपको हम वोट नहीं देने होंगे, कुछ कमी है। रोनी ने बोला कमी बताओ, मेरे पास वोटर आईडी है, मेरे पास वोटर लिस्ट में नाम है, कमी किस बात की, मैं वोट दूंगा। बूथ ऑफिसर ने लेकिन उसको वोट डालने नहीं दिया। क्या वोट डालना हमारा लीगल राइट था? मिस्टर रोनी का भी लीगल राइट था, यस, वो 19 साल के थे, बिल्कुल लीगल राइट था। लेकिन सर रोनी को वोट डालने नहीं दिया गया। सर रोनी ना एक मिस्टर एक्स को वोट देकर उनको इलेक्शन में जिताना चाहते थे। सर मिस्टर एक्स रोनी के वोट ना देने के बावजूद जीत गए। सर मिस्टर रोनी तो मिस्टर एक्स को ही वोट देके जिताना चाहते थे, वो जीत भी गए। तो सर फिर मिस्टर रोनी को कोई नुकसान तो हुआ नहीं। अरे नुकसान हुआ हो या ना हुआ हो, हमने तो क्या पढ़ा अभी इंजूरिया साइन डैमनम में, सर लीगल राइट का वायलेशन अगर हो गया है, लीगल राइट का वायलेशन अगर हो गया है तो मतलब रेमेडी तो मिलेगी। लीगल राइट का वायलेशन होना जरूरी है, भले ही तुमको नुकसान हुआ उसकी वजह से या नहीं हुआ। सर मिस्टर रोनी को कोई नुकसान नहीं हुआ, वो तो मिस्टर एक्स को जिताना चाहते थे, मिस्टर एक्स वैसे ही जीत गए, रोनी के वोट दिए बिना ही मिस्टर एक्स जीत गए। वोट दे भी देते तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। तभी लिखा where there is no damage resulted, sir नुकसान तो नहीं हुआ, yet it is an injury और रॉन्ग इन टॉर्ट। नुकसान तो नहीं हुआ but violation of a legal right हो गया। Therefore when there where there is a infringement of a legal right not resulting in harm but plaintiff can still sue in tort. Sir एक इन्फ्रिंजमेंट होनी जरूरी है, there is infringement of a legal right not resulting in harm, भले ही फिर नुकसान हुआ हो या ना हुआ हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान रख लीजिएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बता रहा हूं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक सर, तो हमने दो कंसेप्ट पढ़ लिए सर, एक पढ़ लिया डैमनम साइन इंजूरिया, एक पढ़ लिया इंजूरिया साइन डैमनम। क्लियर है सर? हाँ क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है सर। पहला पॉइंट बता दो सर क्या लिखा है, रॉन्गफुल एक्ट। सर तीन कंडीशन पड़ी थी, wrongful act, legal damage, legal remedy. Sir legal damage ज्यादा बड़ा था, पहले कवर कर लिया। रॉन्गफुल एक्ट, रॉन्गफुल एक्ट का मतलब कुछ तो गलत किया होगा ना, कुछ तो गलत हुआ होगा। In order to make a person liable for a tort, अगर आप एक पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर आरोप लगा रहे हो कि उसने टॉर्ट कमिट किया है, तो भैया पहले ये तो बताओ, he must have done some legal wrong. Sir उसने कोई ऐसी एक्टिविटी तो की हो ना जो सिविल रॉन्ग है। सर अगर वो ऐसी एक्टिविटी करता ही नहीं जो सिविल रॉन्ग है, तो फिर वो टॉर्ट किस बात का? क्लियर है सर? क्लियर है सर? हाँ बिल्कुल क्लियर है सर। इसका मतलब हम ऐसे बोलते हैं एक पर्टिकुलर पर्सन ने कभी कोई गलती पहले की होगी तभी तो हम उसको टॉर्ट बोलेंगे। हाँ सर बिल्कुल ठीक बात। अभी मैंने एक ओवरव्यू दे दिया आपको रॉन्गफुल एक्ट का। फिर मैं बोलता हूं लास्ट में, लास्ट में आता है, कहता है legal remedy. Third number point हम लोगों ने पढ़ी थी कंडीशन का। पहली कंडीशन क्या पढ़ी थी सर? पहली कंडीशन पढ़ी थी, पहली कंडीशन पढ़ी थी रॉन्गफुल एक्ट, पढ़ लिया। दूसरी कंडीशन पढ़ी थी, दूसरी कंडीशन क्या पढ़ी थी? लीगल डैमेज, पढ़ लिया। थर्ड कंडीशन क्या पढ़ी? Legal remedy. रेमेडी का मतलब क्या है सर? अगर किसी ने किसी का लीगल राइट वायलेट किया है तो उसको उस लीगल राइट के वायलेशन की रेमेडी तो मिलनी ही चाहिए। अगर उसको रेमेडी ही नहीं मिलेगी तो फिर लीगल राइट के वायलेशन का फायदा ही क्या? सर हम ऐसे बोलते हैं, अगर लीगल राइट वायलेट हुआ है, अगर लीगल राइट वायलेट हुआ है तो रेमेडी तो मिलकर ही रहेगी, रेमेडी तो मिलेगी ही, मिलेगी ही। सर अगर किसी लीगल राइट के वायलेशन पे रेमेडी ना मिले तो सर फिर वो लीगल राइट हुआ ही नहीं। सर एक पर्टिकुलर राइट को हम लीगल राइट तभी बोलेंगे जब उसके वायलेशन पे हमको रेमेडी मिले। अगर रेमेडी नहीं मिल रही तो फिर सर हम बोल देंगे सर वो लीगल राइट है ही नहीं। तभी सर एक मैक्सिम लिखी हुई है, देखिए क्या, यूबी जस एबी रेमेडियम। सर हमको लर्न करनी है? नहीं, लर्न नहीं करनी, बस ध्यान रखना इसका मतलब क्या है। It means that where there is a right there is a remedy. Sir अगर कानून हमको कोई हक दे रहा है तो उस हक का अगर वायलेशन होगा तो रेमेडी भी देगा, क्योंकि sir there is no wrong without a remedy. ऐसी कोई गलती है ही नहीं कानून में जिसमें रेमेडी ना दी हो, और अगर रेमेडी नहीं दी तो वो गलती नहीं है। बिल्कुल ठीक बात सर, हमने मान लिया आपकी बात को, बिल्कुल क्लियर हो गया। हाँ सर क्लियर हो गया, ठीक सर। तो हमको तीन कंडीशंस तो समझ में आ गई, ऑल्दो हमने भी लीगल डैमेज वाली कंडीशन तो पूरी पढ़ ली, बट अभी हम लोगों ने रॉन्गफुल एक्ट को पूरा एक एक लाइन कवर नहीं किया, और अभी हम लोगों ने तीसरी कंडीशन जो थी लीगल रेमेडी उसकी एक एक लाइन कवर नहीं की, उसको मैं अभी कवर नहीं करवा रहा क्योंकि अभी तो बच्चे आज पहली क्लास है, हम लोग को बेसिक बेसिक चीज़ करनी थी, हमने बेसिक बेसिक चीज़ कर भी ली।
बिल्कुल कर ली। जरा मैं आपको इस पर्टिकुलर इतना जितना पोर्शन हम लोगों ने किया ना, इसके बेसिस पे मैं पहले आपको कुछ एमसीक्यू कराऊं। सर जरा पता तो लग जाए कि हम क्या चीज़ पढ़ रहे हैं और किस तरीके से एग्जाम में हमसे पुटअप हो सकती है वो चीज़। सर मैं आपसे वादा करता हूँ, प्रॉमिस कर रहा हूँ कि आपने जितनी भी बातें अभी सुनी, अगर ढंग से सुनी होंगी तो जो जो एमसीक्यू मैं आपको कराने जा रहा हूँ, आप उन एमसीक्यू को बड़े आराम से सही कर जाएंगे। क्या लिखा सर पहला एमसीक्यू, आओ सर जरा प्रूव करो। क्या लिखा था, word tort is a dash equivalent of English word wrong. Sir French equivalent पढ़कर आए थे हम। सर हम ऐसे बोलते थे, गलती को इंग्लिश में बोलते हैं रॉन्ग और फ्रेंच में उसी को बोलते हैं टॉट। तो the word tort is a French equivalent of English word wrong. Sir answer क्या हो गया, फ्रेंच। ठीक सर, बिल्कुल क्लियर। सेकंड लिखा sir, the word tort is derive from the Latin word tortum. Answer is C, C. Sir अभी हम पढ़कर आए थे जो वर्ड टॉट है ना, ये ओरिजिनेट कहां से हुआ है, वर्ड टॉटम से, लैटिन वर्ड टॉटम से। तो हम ऐसे बोलते हैं सर इंग्लिश में जिसको हम बोलते हैं रॉन्ग, ये बोलते हैं इंग्लिश में। सर फ्रेंच में इसी को हम क्या बोलते हैं, टॉट। सर रोमन लॉ में इसी को क्या बोलते थे, डिलिक्ट, या बोलते हैं डेलिक्ट। ठीक सर। इसके अलावा सर अगर हम पढ़ के आए थे तो हम ऐसे बोलते हैं लैटिन वर्ड टॉर्टम से, किससे, टॉर्टम से ओरिजिनेट हुआ है द वर्ड टॉट। सर दोनों क्वेश्चन हमको क्लियर हो गए, बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर हो गए। सर थर्ड क्वेश्चन पे जरा टिक लगवा दो, जरा वो भी देख लें क्या लिखा है। सर थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से। सर थर्ड क्वेश्चन में लिखा है every civil wrong is a tort. Every civil wrong is a tort, क्या सर ये सही है? Every civil wrong is a tort. Sir हम पढ़कर आए थे every tort is a civil wrong, every tort is a civil wrong, ये तो हम पढ़कर आए थे कि जितने भी टॉट होते हैं वो सिविल रॉन्ग होंगे सर। लेकिन every civil wrong is a tort ये शायद गलत है, क्योंकि सिविल रॉन्ग में तो तीन चीजें कवर होती थी, breach of contract, breach of trust, breach. ओहो सर इसका मतलब every civil wrong is a tort ये गलत है, but every tort is not a civil wrong, sir ये स्टेटमेंट ही गलत है। तो हम बोलेंगे it's true, it's partly true, it's partly false या फॉल्स, बोलेंगे फॉल्स। सर ये गलत है, every civil wrong is not a tort, but every tort is a civil wrong, और दोनों ही स्टेटमेंट गलत ही हैं। ठीक सर, ठीक सर। फोर्थ नंबर एमसीक्यू पे आते हैं, फोर्थ नंबर एमसीक्यू पे आते हैं, क्या लिखा है, लिखा who defines tort as an infringement of a right in rem. Right in rem के रिगार्डिंग तो बात की थी किसने, फ्रेजर ने। फ्रेजर ने किसने बात की थी, फ्रेजर ने। ठीक सर, हम पढ़कर आए थे, हाँ सर पढ़कर आए थे। हम तीन ऑथर्स की तो डेफिनेशन पढ़ के आए थे, एक सैलमंड की, एक फ्रेजर की, एक विनफील्ड की। फ्रेजर की डेफिनेशन में ही राइट इन रेम की बात हो रही थी, बिल्कुल सही बात है सर। फिर देखो लिखा है to fifth number question MCQ, देखो क्या लिखा है, कहते लिखा to constitute tort there must be. कहते हैं अगर टॉट कॉन्स्टिट्यूट करना है, हम ऐसे बोले कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने टॉट कमिट किया तो क्या क्या नेसेसरी कंडीशन होनी चाहिए। पहली condition wrongful act by the defendant, हाँ sir. Legal damage to another, हाँ सर। ये अनदर कौन होता था सर, प्लेंटिफ। और सर क्या लीगल रेमेडी भी होती थी, हाँ सर लीगल रेमेडी भी होती थी। ये तीनों ही तो कंडीशन थी, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, डी। क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं सर। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, लिखा है in case of damnum sine injuria. Oh sir, damnum sine injuria, डैमनम साइन इंजूरिया का तो मतलब हो गया damage without violation of legal right, without violation of legal right. इसका मतलब सर अगर हम ऐसे बोले तो हम ऐसे बोल रहे हैं कि लीगल राइट का वायलेशन नहीं हुआ, क्या रेमेडी मिलनी चाहिए? नहीं मिलेगी। तभी लिखा in case of damnum sine injuria the plaintiff has a right to sue in tort. No, no. Second number, in case of injuria sine damnum the plaintiff has no right to sue. नहीं सर, इंजूरिया साइन डैमनम में तो उसके पास राइट होता था। तो सर दोनों ही स्टेटमेंट क्या गलत लिखे हैं? हाँ सर, दोनों ही स्टेटमेंट गलत लिखे हैं। तभी लिखा statement 1 is true but statement 2 is false. नहीं sir. Statement 2 is true, statement 1 is false. नहीं sir. Both statement are false. Yes sir, ये सही है, दोनों ही स्टेटमेंट क्योंकि क्या है, गलत है। सर क्वेश्चन नंबर 13 देखिए क्या लिखा है, what are the essentials of tort? Wrongful act भी, लीगल रेमेडी भी, लीगल डैमेज भी, all of the above, all of the above. Sir बात समझ में आ रही है? हाँ सर। सर इसका मतलब कुल मिला के हम ऐसे बोलें कि एमसीक्यू क्वेश्चंस तो हमसे सॉल्व हो रहे हैं और ये एमसीक्यू क्वेश्चंस वही है जो आपसे एग्जाम में पूछे जाएँगे, मैं कुछ अलग थोड़ी ना करा रहा हूँ। तभी लिखा, ध्यान से देखिए, लिखा tort is said to be constituted even if it is, if it has not caused any legal damage. Sir क्या हम ऐसे बोल दें कि टॉर्ट कमिट हो गया है भले ही लीगल डैमेज ना हुआ हो? सर ये ऐसे हो सकता है? ऐसे हो सकता है सर लीगल डैमेज ना हुआ हो फिर भी टॉर्ट हो गया? सर हम ऐसे बोलें कि एक पर्टिकुलर टॉर्शियस एक्टिविटी तो तभी होती थी जब लीगल डैमेज होता था। लीगल डैमेज होने का मतलब क्या है? Violation of legal right. क्या बिना वायलेशन ऑफ लीगल राइट के टॉर्ट हो सकता है? नहीं सर, ये पॉसिबल नहीं है। It is false, it is false. ठीक सर, क्लियर है सर। इसके बाद अगर बात करें क्वेश्चन नंबर 12 भी पढ़ लेते हैं। लिखा which maxim states that unless there is a violation of legal right damage can not be enforced in tort. कहते हैं अगर वायलेशन ऑफ लीगल राइट नहीं हुआ तो रेमेडी नहीं मिलेगी। कहाँ लिखा है sir? Violation of legal right हुआ तो ही रेमेडी मिलेगी। हाँ सर ये तो पढ़ा था। कहाँ पढ़ा था सर? डैमनम साइन इंजूरिया में पढ़ा था। डैमनम साइन इंजूरिया ये कहता था सर वायलेशन हुआ हो, क्या हुआ हो? वायलेशन हुआ हो, ऐसा पढ़ा था सर। ध्यान, ध्यान से सुनिएगा, अगर वायलेशन हुआ है, सर मेरी बात को ध्यान से सुनिए, अगर वायलेशन ऑफ लीगल राइट है तो रेमेडी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। डैमनम साइन इंजूरिया कहता था डैमेज हुआ but without violation of legal right. Sir वहाँ तो रेमेडी नहीं मिलती थी, यही तो स्टेटमेंट कहना चाहता है। क्लियर है सर? हाँ क्लियर है सर। डैमनम साइन इंजूरिया क्या कहता था? डैमनम साइन इंजूरिया कहता था डैमेज हुआ but without violation of legal right. क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। फिर लिखा sir in tort generally the damages are unliquidated. Sir already पढ़कर आए, अनलिक्विडेटेड, बिल्कुल सही सर। एवरी रॉन्ग और wrongful act is a tort. क्या हर गलती टॉर्ट है? No sir, it is false. Sir हर गलती टॉर्ट इसलिए नहीं है क्योंकि कुछ गलती ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकती है, कुछ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भी हो सकती है, कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी भी हो सकती है। सारी गलतियाँ टॉर्ट नहीं होती।
तो सर हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन कर लिया, टिक लगा देते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कर लिया, हाँ कर लिया। क्वेश्चन नंबर थ्री कर लिया, हाँ कर लिया। क्वेश्चन नंबर एट कर लिया, क्वेश्चन नंबर नाइन भी कर लिया, बिल्कुल sir. Sir tort is a criminal wrong, question number ten भी देख लेते हैं। सर क्या टॉट टॉर्ट क्रिमिनल रॉन्ग हो सकता है? नहीं सर, टॉर्ट तो हमेशा क्या होता है, सिविल रॉन्ग होता है। टॉर्ट कभी भी क्रिमिनल रॉन्ग नहीं होता सर। टॉर्ट तो हमेशा क्या होता है, सिविल रॉन्ग। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर टेन भी हो गया, हाँ सर क्वेश्चन नंबर टेन भी हो गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन भी हो गया, इलेवन भी हो गया, ट्वेल्व भी हो गया, ट्वेल्व भी हो गया, फोर्थ भी हो गया, यस सर, फिफ्थ भी हो गया, यस सर, सिक्स्थ भी हो गया। ओहो सर हमारे पास तो बहुत सारे क्वेश्चन हो गए। इसका मतलब अगर हमारे कंसेप्ट क्लियर हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी हो गया, हाँ सर थर्टीन भी हो गया। इसका मतलब अगर हमारे सारे कंसेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन हमसे सॉल्व हो जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। बिल्कुल ठीक सर। दो क्वेश्चन आइए और कर लेते हैं। सिक्सटीन वाला नहीं करेंगे, फोर्टीन फिफ्टीन करेंगे। फोर्टीन में क्या लिखा है sir? Tort is a species of civil wrong. Sir tort तो स्पीसीज है किसकी? सिविल रॉन्ग की, हम ऊपर पढ़ कर आए थे। The law of tort has largely developed through, sir law of tort originate कहाँ से हुआ? मैंने आपको बोला जुडिशियल डिसीजन से, मैंने आपको बताया था ऊपर ही जुडिशियल डिसीजन से। सर आप नीचे आंसर्स देखेंगे आपको आंसर्स भी मिल जाएंगे, बट आंसर्स हमको अभी कंसिडर करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि हम आंसर तो ऑलरेडी टिक लगा चुके हैं। तो सर यहाँ पर आज की इस पर्टिकुलर क्लास को मैं एंड करता हूँ। हम लोगों ने टॉर्ट पूरी तरीके से पढ़ लिया, बहुत सारी डेफिनेशंस पढ़ ली, उनकी जनरल कंडीशंस भी पढ़ ली, ऑल्दो कंडीशंस में कुछ दो दो तीन तीन पॉइंट रह गए पढ़ने, बट हम लोगों ने बेसिक ओवरव्यू पूरा ले लिया और आज की क्लास का हमारा पर्पस फुलफिल हो गया। सर क्या हमने जितना पढ़ा उसके बेसिस पे कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस भी सॉल्व किए? बिल्कुल सॉल्व किए। और ये एमसीक्यू क्वेश्चंस आप वादा करेंगे कि आप बिल्कुल बिना पढ़े इसको नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अगर आपने बिना पढ़े इनको छोड़ दिया और आपको ऐसे लगा कि हमको समझ में आ गया और आपने इसका रिवीजन नहीं किया, भूल जाओगे दो चार दिन के अंदर। दो चार दिन तक तो याद रहेगा क्योंकि अभी फ्रेश फ्रेश आपने पढ़ा है, उसके बाद रिवीजन नहीं करा होगा तो भूल जाओगे। तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। That is all for this particular video, for this particular day. Hope so आपने एंजॉय किया होगा आज की क्लास को। नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलेंगे, इसी टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी ये टॉपिक देखिएगा बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इसमें अभी ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स आएंगे, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स आएंगे जो आप डेली प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट कर पाओगे, तब आपको मज़ा आना शुरू होगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको क्लियर हुई। नेक्स्ट क्लास को करने से पहले पहली वाली क्लास, आज वाली क्लास को जरूर रिवाइज करिएगा, तो ही सेकंड क्लास को कंटिन्यू करिएगा, अदरवाइज सेकंड क्लास आपको पढ़ने में, समझने में दिक्कत देगा। ठीक सर, तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। That is all for this particular day. Enjoy your day. Good bye, bye bye.